फिल्म द ब्लैंक्स है, क्वेश्चन फर्स्ट में देख ले कौन सा फिल्म द ब्लैंक्स में यहाँ पे क्या पूछा गया है। Microorganism can be seen with the help of a microorganism हम अपनी नंगे आंखों से तो देख नहीं सकते, कोई ना कोई वहाँ पे इंस्ट्रूमेंट चाहिए होता है। तो वहाँ पे कौन सा इंस्ट्रूमेंट चाहिए होता है यहाँ पे? माइक्रोस्कोप। क्या चाहिए होता है यहाँ पे? माइक्रोस्कोप। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे माइक्रो, माइक्रोस्कोप की मदद से ही हम उसको देख पाते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया माइक्रोस्कोप। बी पार्ट में बोला गया है blue green algae fix dash directly from air to enhance fertility of soil. तो यहाँ पे नाइट्रोजन गैस को नाइट्रोजन कंपाउंड में कौन कन्वर्ट करता था? Blue green algae. तो यहाँ पे क्या फिक्स कर रहे हैं वो? नाइट्रोजन। यहाँ पे नाइट्रोजन गैस को फिक्स कर रहे थे। यहाँ पे सिर्फ मैं नाइट्रोजन लिख देता हूँ क्योंकि आगे वहाँ पे उसने बोला एयर से ले ही रहा है। तो यहाँ पे सिर्फ क्या आएगा हमारा? नाइट्रोजन। तो blue green algae fix nitrogen directly from air to enhance fertility of soil. अब सी पार्ट में यहाँ पे बोला गया है alcohol is produce with the help of. Alcohol किसके यहाँ पे मदद से बनता था? ध्यान से देखना, अल्कोहल यहाँ पे बनता था ईस्ट की मदद से। और इ-, अगर यहाँ पे प्रोसेस पूछी होती तो यहाँ पे हम लिखते हैं फर्मेंटेशन। तो अल्कोहल यहाँ पे किसकी मदद से बन रहा है? ईस्ट की मदद से। ईस्ट वहाँ पे करता क्या था? जो हम केन शुगर ये सब जो हम प्रोडक्ट लेते थे, केन शुगर हो गया और जो जो लेते थे और राइस लेते थे, इनमें क्या होता था? शुगर प्रेजेंट होता था। शुगर को किस में ईस्ट चेंज करता था? अल्कोहल में। अगर इस प्रोसेस की बात होती तो यहाँ पे हम लिखते हैं फर्मेंटेशन। अब डी पार्ट में यहाँ पे बोला गया है कॉलरा इज कॉज्ड बाय। तो कॉलरा यहाँ पे किसकी वजह से, जो डिहाइड्रेशन होता है किस वजह से होता है? ध्यान से देखना, डिहाइड्रेशन ये सब जो कॉलरा होता है किस वजह से होता है? हमारा बैक्टीरिया की वजह से। किस वजह से होता है यहाँ पे? बैक्टीरिया की वजह से। और वो कौन सा बैक्टीरिया होता है मैं उसका नाम भी बता देता हूँ, वो हमारा होता है विब्रियो कॉलरा। क्या कहते हैं उसको? विब्रियो, विब्रियो कॉलरा बोलते हैं, ठीक है। होप आपको ये फिल्म द ब्लैंक समझ में आए होंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की।